मैं फिर उपस्थित हूँ कोस्ट गार्ड की भर्ती लेकर, जिसमें अप्लाई कर सकते हैं ट्वेल्थ वाले, टेंथ वाले तथा डिप्लोमा इंजीनियरिंग, मैकेनिकल, इलेक्ट्रिकल और इलेक्ट्रॉनिक्स वाले। तो चलिए देखते हैं इस वैकेंसी में क्या-क्या योग्यता है, क्या एजुकेशन क्वालिफिकेशन है और क्या एज क्राइटेरिया है। तो बने रहिए हमारे वीडियो में और चैनल को कर दीजिए सब्सक्राइब तथा बेल आइकन को दबा दीजिए। तो इसमें एजुकेशन क्वालिफिकेशन है ten plus two general duty के लिए, नाविक जनरल ड्यूटी के लिए एजुकेशन क्वालिफिकेशन है ten plus two with math and physics from education board recognise ये। उसके बाद से नाविक डोमेस्टिक ब्रांच के लिए tenth plus two class passed with from an education board recognise by council of boards for school education. उसके बाद यांत्रिक का है, जिसमें टेंथ के साथ साथ आपको क्या चाहिए, डिप्लोमा भी डिप्लोमा भी चाहिए, या तो मैकेनिकल में या इलेक्ट्रिकल में या इलेक्ट्रॉनिक्स में। एज के बारे में बात कर लेते हैं। एज इसमें है 18 से 22 वर्ष। उसके बाद से वैकेंसी है आपका, इसमें जनरल ड्यूटी में है 260, उसके बाद डोमेस्टिक ब्रांच में 50 है, 31 है आपका मैकेनिकल यांत्रिक में, और यांत्रिक इलेक्ट्रिकल में है 7 तथा यांत्रिक इलेक्ट्रॉनिक्स में है 10। उसके बाद से बात कर लेते हैं, इसका रिटन एग्जाम होगा, उसके बाद से आपका फिजिकल होगा, मेडिकल होगा, उसके बाद फिजिकल होगा, उसके बाद मेडिकल भी होगा। तीन स्टेज में इसका एग्ज़ाम एग्ज़ाम कराया जाएगा। तथा पे स्केल के बारे में इसके हम लोग बात कर लेते हैं। पे स्केल है आपका, अप्लाई करने का डेट है आपका पाँच जनवरी से जनवरी से लेकर आपको उन्नीस जनवरी तक, उन्नीस जनवरी तक। तो मैं तो कहूँगा कि शुरुआत में ही इसका आप अप्लाई कर लीजिए, क्योंकि लास्ट में सर्वर डाउन हो जाता है, इसका सर्वर डाउन हो जाता है, इसका इशू हो जाता है, तो आप शुरुआत में ही इसका अप्लाई कर लीजिएगा। और एग्ज़ाम सिटी है, पाँच प्रेफरेंस दिया है आपको, जिसमें तीस किलोमीटर के अंदर आपका क्या है, फर्स्ट एग्जामिनेशन सेंटर चूज करना है। इसमें लिखा है फर्स्ट एग्जामिनेशन सेंटर आप चूज करेंगे कितना, पाँच तीस किलोमीटर के अंदर, अगर नहीं हो तो जो नियरेस्ट हो सबसे उसको चूज करेंगे। उसके बाद से ये देख लीजिए आपका एग्ज़ाम होगा एंड ऑफ़ मार्च में या मिडिल इंड मार्च में, मार्च के शुरुआत में या लास्ट में एग्ज़ाम आपका स्टेज वन का करा लिया जाएगा, स्टेज टू का अप्रैल मई में करा लिया जाएगा, उसके बाद स्टेज थ्री एंड फोर का अगस्त में कराया जाएगा, इसका जनरल ड्यूटी का अक्टूबर में कराया जाएगा आपका क्या नाविक का और यांत्रिक का अगस्त में कराया जाएगा। तो ये है आपका रिजल्ट डिक्लेयर कर दिया जाएगा विद इन बीस डे, बीस डे डेज के अंदर, इसका बीस दिनों के अंदर एग्ज़ाम डिक्लेयर कर दिया जाएगा। उस रिलैक्सेशन की बात करें तो S C S T candidate को इसमें रिलैक्सेशन है थ्री रिलैक्सेशन आपको किसके अंदर उम्र के अंदर मिल जाएगा relaxation S C S T candidate को, तथा और इसका ट्रेनिंग सेंटर आपका कराया जाएगा Chilka flowed by the sea training and service and performance during the basic training जो है आपका एग्ज़ाम के बाद कराया जाएगा। तो ये था आपका general duty, coast guard general duty का और नाविक का इंफॉर्मेशन। तो इंतज़ार कीजिए पाँच जनवरी का, पाँच जनवरी से इसका अप्लाई शुरू हो जाएगा, अप्लाई कर लेना है। और देखिए लास्ट डेट है आज इसका इक्कीस जनवरी का, इक्कीस जनवरी को इसका लास्ट डेट है। चलिए पे स्केल आपको बता देते हैं कि कितना किसमें आपका मिलेगा पैसा। जनरल ड्यूटी के अंदर आपका इक्कीस हज़ार सात सौ के आसपास था, इक्कीस हज़ार सात सौ लास्ट में था कि कहाँ था, यहाँ देख लीजिए, रुकिए दिखाते हैं आपको पे स्केल। हाँ पे पैक देखिए general duty basic pay pay of R S इक्कीस हज़ार सात सौ था है, उस प्लस आपका डियरनेस डियरनेस अलाउंस मिलेगा, साथ ही other allowance based on the nature of the duty place और पोस्टिंग, मतलब पोस्टिंग के हिसाब से आपको और उसमें ऐड किया जाएगा। उसके बाद से डोमेस्टिक का है आपका, डोमेस्टिक का इक्कीस हज़ार दोनों का सेम ही है, इक्कीस हज़ार सात सौ है। उसके बाद यांत्रिक का उनतीस हज़ार, चूँकि इसके साथ डिप्लोमा भी है इसलिए इसका ज़्यादा है। चलिए तो वीडियो को यहीं पर समाप्त करते हैं। ज़रूर से अप्लाई कर लीजिए जो जो योग्यता रखते हैं इस फॉर्म के लिए। बहुत ही अच्छा फॉर्म है, बहुत ही अच्छा भर्ती है, इसको नज़रअंदाज मत कीजिए। चलिए तो इसी के साथ वीडियो को समाप्त करते हैं।